जी हाँ, आज हम बात करेंगे broccoli एक superfood की। ये एक फ्यूचर जनरेशन फूड है, लेकिन आजकल इंडियन किचन्स में इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है। पर आपको पता है कि इसको सिर्फ ग्रीन ही खाने में ज़्यादा फ़ायदा है, अगर ये येलोइश हो जाती है तो इतनी फ़ायदेमंद नहीं होती। तो आज की वीडियो में हम यही जानकारी शेयर करेंगे कि आप इसको लंबे समय तक फ्रेशली store करके कैसे रख सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Sonia's Kitchen. तो आइए देखते हैं इस broccoli को हम लंबे समय तक फ्रेशली store करके कैसे रख सकते हैं और इसका कभी भी फ़ायदा ले सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले हम broccoli के बारे में और जान लेते हैं। तो broccoli का जो साइंटिफिक नेम है या बॉटनिकल नेम है वो है बोरेसिका ओरेलेसिया। जी हाँ, और इसमें बहुत ज़्यादा फाइबर होता है। अगर आप डाइट प्लान कर रहे हो या आप पतला होना चाहते हो तो ये फूड आपके लिए बहुत ही सुपर्ब है और बहुत ही कारगर है। इसमें बहुत सारे विटामिन होते हैं, जैसे vitamin A, C, E, K and B. B तो बहुत ही रेयर पाया जाता है, लेकिन इसमें मिलता है। और आप हैरान हो जाएंगे कि इसमें इतना ज़्यादा विटामिन सी होता है कि अगर आप इसका आधा कटोरा या आधा बाउल भरकर दिन में खा रहे हो ना, तो 80% विटामिन सी आप यूज़ कर रहे हो पूरे दिन में। तो है ना मज़े की बात। और इसमें फॉलिक एसिड में ये बहुत ही कारगर है, यानी आपका ब्लड इन्हेंस करता है, लेडीज़ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये हाईली एंटीऑक्सीडेंट है। हाईली एंटीऑक्सीडेंट का मतलब यानी ये आपके अंदर जो रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, आपके इंटेस्टाइन को बहुत ज़्यादा स्ट्रांग रखता है। इंटेस्टाइन, हार्ट, ना जाने किस किस के लिए ये कारगर है। तो चलिए पहले तो उसको काटना देख लेते हैं। तो उसका ये जो स्टॉक आप पीछे देख रहे हो, तो या तो इसको फेंक भी देते हैं कई लोग, लेकिन मैं तो इसको भी यूज़ करती हूँ। तो जैसे जैसे आगे वीडियो बढ़ेगी मैं आपको बताती हूँ कि इसका यूज़ कैसे करते हैं। तो पीछे से तो देखिए मैंने इसका ये स्टॉक जो है ये देखिए ऐसे इसको ऐसे काट लेंगे। तो या तो आप इसको फेंक दीजिए या यूज़ कर लीजिए। तो मैंने इसको ऐसे काटा है और इसको भी मैं आपको यूज़ करने का तरीका बताऊंगी कि मैं इसको कैसे यूज़ करती हूँ। तो इसको कई लोग ऊपर से काट लेते हैं, लेकिन इसको पीछे से काटें और इसके, इस तरीके से फ्लावर्स भी डिस्ट्रॉय नहीं होते और इसकी शेप भी जो है वो मेंटेन रहती है इस तरीके से। तो broccoli जो होती है वो गोभी की ही फैमिली से बिलोंग करती है, यानी जो कॉलीफ्लावर होता है ना, जो फूल गोभी होती है उसी की, कई लोग तो उसको बल्कि हरी गोभी भी बोलते हैं। और जैसे आपको पता है कि खाने में बहुत ही बेनिफिट है, जैसे कि मैंने आपको बताया, तो ये हार्ट के लिए भी बहुत अच्छी होती है। जिनको ब्लड शुगर प्रॉब्लम है, ब्लड शुगर को मेंटेन करके रखती है और आपके बैड कोलेस्ट्रॉल को हटाती है, गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाती है। तो बहुत सारी चीज़ों में ये आपके कारगर है। और ये देखिए जो ये पीछे का जो ये बचता है ये स्टॉक, इसको मैं क्या करती हूँ, उसका जो हार्ड पार्ट होता है ना, इसको ऐसे निकाल देंगे इस तरीके से।
ऐसे निकाल के इसका जो सॉफ्ट और अंदर से डेलिकेट सा पार्ट होता है, इस तरह से पीसेस कर लो। सब्जी में यूज़ कर लो आप, यहीं से लिया है देखिए मैंने, और इसको आप सूप में डाल दीजिए, सैलड में यूज़ कर लीजिए, तो इसका भी बहुत अपना एक बेनिफिट होता है और टेस्टी भी बहुत लगता है। तो चलिए, तो ये सारी मैंने broccoli काट ली है। तो हम सबसे पहले इसको बॉईल करेंगे। तो उसके लिए पानी मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है और इसकी दूसरी तरफ हम इसको बिल्कुल ठंडा करने के लिए यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया है और इसमें मैंने आइस क्यूब्स डाल दिए हैं। तो पहले तो हम एकदम इसको बॉईल करेंगे, उसके बाद हम इसको ठंडे पानी में डालेंगे, तो उसको ब्लांच बोलते हैं। तो ये उसको पूरा कुक नहीं होता, ये सेमी कुक प्रोसेस होती है और इसके ज़रिए हम अपनी सब्ज़ी को बहुत दिनों तक रिफ़्रेश करके रख सकते हैं। तो देखिए जैसे बॉयल आना शुरू हो गया पानी में, अब हम अपनी broccoli के पीसेस इसमें डाल देंगे ऐसे। तो यहाँ पर हम एक और बॉयल आने का वेट करेंगे क्योंकि इससे पानी एकदम से थोड़ा ठंडा हो गया है broccoli डालने से इमीडिएटली। तो जैसे ही बॉयल आएगा एक से डेढ़ मिनट तक हम इसको इसमें रखेंगे और उसके बाद हम इसको इमीडिएटली इसमें से निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर ये बॉयल आना शुरू हो गया और यहाँ पर ये देखिए पूरा से बॉयल आ चुका है और एक से डेढ़ मिनट के बाद हम गैस को बंद कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए बॉयल अच्छे से आ गया है और अब गैस को बंद कर देंगे और उसके बाद हम इसको छान लेंगे किसी बर्तन में। तो यहाँ पर मैंने स्ट्रेनर ले लिया है, इसको स्ट्रेनर में छान देंगे जिससे कि सारा एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा इसका। ये देखिए, और इमीडिएटली हम यहाँ से इसको सीधा ट्रांसफ़र करेंगे बिल्कुल ठंडे पानी में। तो ठंडे पानी में ट्रांसफ़र करने का रीज़न यही है कि ये बिल्कुल ओवर कुक नहीं होते। तो जितनी स्टीम इन्होंने लेनी थी ले ली, जितना कुक हम इनको करना था कर दिया। अब आगे का ये सारा प्रोसेस ख़त्म हो चुका है, आगे हम इसको कुक नहीं होने देंगे। तो ये यहीं पर ही स्टॉप हो जाएगा और इतने ही रहेंगे ये। तो इस तरह से करने से क्या होता है, एक तो सब्ज़ी बहुत लंबे समय तक चलती है। अगर आप उसको फ्रिज में रखिए, फ्रीज़र में रखिए, आपकी सब्ज़ी ख़राब नहीं होती। और यहाँ से भी देखिए हम इसको इसमें से निकाल लेंगे अब, और निकालने के बाद वापस मैं इसको स्ट्रेनर में रखूँगी जिससे एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। और उसके बाद आप इसको किसी भी बर्तन में, ज़िप लॉक बैग में या एयर टाइट कंटेनर में आप इसको बंद करके फ्रीज़र में रखिए या फ्रिज में रखिए। ये देखिए, पहले तो आप एक्स्ट्रा पानी इसका बिल्कुल निकलने दीजिए यहाँ पर, और उसके बाद आप इसको किसी भी कंटेनर में आप इसको बंद करके रख सकते हैं। तो कोई भी सब्जी का प्रोसेस ऐसे ही होता है, आप इसी तरह से दूसरी सब्जियों को भी प्रोसेस करके रख सकते हो। तो ये बहुत ही बढ़िया मेथड है। जितना आपको निकालना है उतना निकालिए, वापस उसको बंद करके रख दीजिए। और मैंने तो इस पर पराठे और मैंने इस पर सैलड भी बनाया है और सूप में भी हम इसको डालते हैं। वो बहुत ही बढ़िया एक superfood है ये। तो जैसा कि मैंने बताया कि, और सबसे अच्छी बात है कि ये आपको आपको एंटी एजिंग का काम करता है। जी हाँ, आपको बूढ़ा नहीं होने देता, बहुत लंबे समय तक ये आपको यंग रखता है। तो इसके बड़े सारे बेनिफिट हैं। तो मेरे पास तो ये ग्लास का बाउल है, ये भी एयर टाइट इसका लिड है। तो मैं तो नॉर्मली क्या करती हूँ, फ्रिज में रखती हूँ उसको, तो सात दिन में मैं इसको ख़त्म कर देती हूँ। तो जितना निकालना है उतना निकालिए, बाकी सब इसको इसी में बंद करके ऐसे ही रख दीजिए। या तो ज़िप लॉक बैग में आप यूज़ कर रहे हो या फिर कोई प्लास्टिक का बॉक्स हो, बस एयर टाइट होना चाहिए, कंडीशन यही होती है। तो जैसे कि मैंने बोला इसके बड़े सारे फ़ायदे हैं, तो उसको आपको ज़रूर शुरू करना चाहिए। और तो बस आज की वीडियो में मेरा इतना ही है।
होप मेरी आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो उसको जल्दी से लाइक एंड शेयर कर दीजिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के साथ कीजिए प्लीज़, जिससे कि मेरे सारे के सारे नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलें जो भी मैं अपलोड करती हूँ। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे ऐसे ही किसी फ्रूटफुल वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.